अगर हम किसी से पूछें बॉडी को स्वस्थ रखने के लिए क्या करना चाहिए ऐसा क्या करें कि हमारी बॉडी में बिमारी ना आए तो कोई आपको कहेगा सुबह उठकर exercise करनी चाहिए, कोई आपको कहेगा जिम जाना चाहिए, कोई आपको कहेगा कि लंबा चोड़ा diet plan करना चाहिए लेकिन दोस्तों जब हम इन चीजों को सुनते हैं तो हम घबरा जाते हैं हमें लगता है हमारे पस इतना समय नहीं है, कोन सुबह जल्दी उठे और exercise करे इजी कारण से हम लोग अपनी body का ध्यान ही नहीं रखते लेकिन दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, body का ध्यान रखना बहुत ही असान है क्योंकि आयरवेद में ऐसी धेरो चीजे हैं, जिनको अगर आप सही ढंक से खाते हैं, तो आपकी body में कभी कोई बिमारी ही नहीं आती क्योंकि आयरवेद कहता है, हमारा श्रीर वैसा ही बनता है, जैसा हम खाते हैं जो हम करते हैं वैसा श्रीर बनेगा ये तो अलग बात है, सबसे पहले ये ज़रूरी है जो हम खाते हैं उसको ध्यान दे अगर आप सिरफ अपने खाने पिने की छोटी छोटी चीज़ों को सुधार लेते हैं, तो आपको कभी कोई बिमारी होगी ही नहीं अगर आपके परिवार में किसी को डाइबेटीज है, हाई बलड प्रेशर है, बाल जड़ते हैं, चहरे पर पिंपल्स हैं, हर्ड ब्लॉकेज है या ब्यंकर अर्थराइटीस की प्रॉब्लम है क्यूदी बिमारी के पीछे का असल कारण है, वो आपको कोई बताता ही नहीं है, और जब हमें बिमारी के पीछे की जड़ का नहीं पता होता, तो हम इलाज गलट ढंक से करते रहते हैं इसी कारण से बिमारी जट से जाती नहीं और समय बीतने के साथ साथ वो बिमारी बड़ी बन जाती है ठीक उसी तरह से जिस तरह से सिर्दर्द होने पर अगर आप पेन किलर लेते हैं तो यही सिर्दर्द आगे चलकर माईग्रेंड की प्रॉबलम मन जाएगा अगर आप बोडी में पेन होने पर पेन किलर लेते हैं तो धीरे धीरे ये प्रॉबलम भी अर्थराइटिस जैसी भ्यानक बिबारी में कनवर्ट हो जाती है अगर आप पिंपल्स होने पर चेहरे पर कुछ क्रीम्स लगाते हैं या कुछ टैबलेट्स लेते हैं तो ये जो पिंपल्स की प्रॉबलम है ये आगे चल कर कोई बड़ी स्किल की प्रॉबलम बन जाती है इसलिए जानना जरूरी है कि हम क्या गलत करते हैं क्योंकि अगर हम अपनी गलती को सुधार लेंगे तो बिमारियां आपके घर से कोसो दूर रहेंगी तो प्लीज इस वीडियो को देखते रहें अपने 5-10 मिनट जरूर निकाली दोसो प्राने जमाने में खाना खाने के बाद एक चीज खाने के बाद जरूर खाई जाती थी और वो चीज है गुड यनि की जागनी आज भी अगर आप रेस्टरंट में जाएं तो कई जगह पर आपको खाने के बाद गुड सर्व किया जाता है क्या आपने कभी ये सोचा कि इस good का importance क्या है हम में से कुछ लोग बस इतना ही समझते हैं कि खाना खाने के बाद कुछ मीठा खाना चाहिए तो मीठे में कुछ भी जलेगा चाहे good खालो या शक्कर खालो या चीनी खालो लेकिन दोस्तो ऐसा नहीं है खाना खाने के बाद good खाने की अपनी ही अलग importance है इसलिए पुराने जमाने से ही गुड का इस्तेमाल खाना खाने के बाद किया जाता है लेकिन आज कल हमने good को replace कर दिया अलग अलग तरेंकी sweet dish से यही सबसे बड़ी गलती है आयरवेद में good की बहुत importance बताई गई है अगर आप good को सही ढंक से खाते हैं तो आपकी कई बिमारियां जट से खतम हो सकती है खाने के बाद good खाना ये एक बहुती चोटी लेकिन बहुती अद्बुच चीज है क्योंकि दोस्तों जो good है वो खाने को दो गुना तेजी से पचाता है क्या आपको पता है कि आपका खाया हुआ खाना कितने समय में पचता है दोस्तों अगर तो आप फल खाते हैं तो वो तीन घंटे में पच जाते हैं लेकिन वही अगर आप अनाज खाते हैं तो उसे पचने में 15-20 घंटे लगते हैं। लेकिन उसी 15-20 घंटे के बीच में हम अपना अगला मील खा लेते हैं। यनि कि पहले का खाया हुआ खाना पचता नहीं कि उपर से और खा लेते हैं। इसी कारण से हमारा पेट भर जाता है और देखते ही देखते हमारे पेट में कॉंस्टिपेशन जैसी बिमारी पैदा हो जाती है। इसी लिए अगर आप खाना खाने के बाद गुड़ खाते हैं तो आपका खाना जो 15-20 गंटे में पचना था वो 7-8 गंटे में ही पच जाएगा। जाती हैं क्योंकि कब्स सभी बीमारियों की जड़ है और इस चीज को कोई बंदा समझ ही नहीं पाता और डॉक्टर भी आपको यह नहीं बताएंगे आप किसी डॉक्टर के पास अपने पिंपल्स का इलाज करवाईए डॉक्टर आपको यह कभी नहीं कहेगा कि आपके बेट को suppress करते हैं तो एक बार तो आपके pimples ठीक हो जाएंगे लेकि जो pimple के पीछे की problem यनि constipation थी उसे तो आपने ठीक ही नहीं किया और अगर उसे ठीक नहीं करेंगे तो धीरे धीरे ये छुटे-छुटे pimples आपके चेहरे पर मोटे-मोटे pimples के रूप में बाहर निकलते हैं इसी कारण से हमारी बिमारियां जो हैं दोस्तो वो सही नहीं हो पाती आज मैं आपको बताता हूँ आपको गुड किस सरें से खाना है तकि सिरफ गुड के जरिये ही आप अपनी बिमारियों को जड़ से खतम कर सकें दोस्तो गुड को आप दो तरह से खा सकते हैं एक तो आप इसे रात को खाना खाने के बाद खा सकते हैं और दूसरा इसे सुबह खाली पेट खा सकते हैं अगर आप गुड को सुबह खाली पेट खाते हैं तो ये हमारी बॉडी में कई तरह से फायदा करता है आईए जानते हैं अगर गुड को सुबह खाना है तो किस तरह से खाएं और इसे क्या-क्या फायदे आपको होंगे दोस्तो सुबह के समय में गुड़ खाने के लिए सुबह खाली पेट ही गुड़ को खाई जब आप सुबह उठें तो खाली पेट थोड़ा सा गुड़ और उपर से एक गिलास गरम पानी का पीए पानी बहुत ज़्यादा गरम नी होना चाहिए गुड़ पानी का एक गिलास आप गुड़ के उपर से पी सकते हैं अगर इस तरह से लगातार आप 2-3 महीने भी गुड़ खाते हैं तो आपकी बॉड़ी बिमारियों से मुक्त हो जाएगी दोस्तो ऐसी जो बिमारियां आपकी बॉड़ी से गायब होगी मैं आपको उनके बारे में बताता हूँ सबसे पहले नबर पर है खून की कमी आज कल 50% से ज्यादा लोगों की बॉड़ी में खून की कमी है क्योंकि हमारी बॉड़ी में आईरन की कमी हो जाती है जो खाना हम खाते हैं उसमें आईरन है ही नहीं और जो बरत्रों में हम खाना बनाते हैं वो भी आईरन के नहीं है पुराने जमाने में लोग लोहे के बरतन यूज करते थे जिस कारण से खाने में आईरन का कॉंटेंट बढ़ जाता था और लोगों की बाडी में से खून की कमी दूर हो जाती थी लेकिन आज कल हम लोग अपने घर में अलुमीनियम नॉन स्टिक के बरतन इस्सेमाल करते हैं इसी करण से हमारे खाने में आईरन कोंटेंट कम हो जाता है और बॉडी में खून की कमी हो जाती है और खून की कमी होने पर हमारी बॉडी में कई रोग पैदा होते हैं जैसी कि low blood pressure, बालों का जड़ना, चहरे पर pimples निकलना, कमसोरी रहना, स्किन का ढीला पढ़ना, wrinkles निकलना, सिरतर्ध होना, चक्कर आना, ऐसी कई बिमारियां हैं जो सिरफ आपकी body में iron की कमी से होती हैं. लेकिन जब आप सुबह खाली पेड गुड का सेवन करते हैं, तो आपकी body में iron का content बढ़ जाता है, जिससे आपकी body से खून की कमी दूर हो जाती हैं, और यह सारी बिमारियां आपकी body से गयब हो जाती हैं. दोसो गुड इतनी अद्बू चीज है, आप इसे एक दिन के बच्चे को भी दे सकते हैं. जो बच्चा आज पैदा हुआ है, उसे आज ही आप गुड खिला सकते हैं. गुड की इस प्रथा को कई जगा पर गुडती के नाम से चाना जाता है, जिसमें पैदा हुए बच्च को किसी के हाथों से गुड खिलाया जाता है. आप सूच ये एक छोटे भच्चे को जो अभी पैदा हुआ है, उसके लिए अगर गुड इतना इंपॉर्टेंट है, तो गुड हम सभी के लिए कितना लाबकारी होगा. दोसो ये गुड ऐसी चीज है, जिसे अगर आप अपन की प्रॉब्लम हो, तो गुड का सेवन करें. सुबह खाली पेट गुड खाकर गरम पानी पीने से, पेट से सबंदे सारी बिमारिया दूर होती है. दोस्तों, हाई ब्लेट प्रेशर के मरीजों के लिए गुड वर्दान है. हाई ब्लेट प्रेशर में भी सुबह खाली ये डॉक्टर आपको दवाई देता है. अब जो दवाई आप खाते हैं, उससे आपका खून कुछ समय के लिए पतला होता है. क्योंकि खून के गाड़ा होने के पीछे का जो exact कारन था, जो जड़ थी उसको आप सही ही नहीं कर दे. दोस्तों, खून के गाड़ा होने का मतल तो हाई बीपी की प्रॉबलम को खतम करी नहीं पाओगी. इसलिए आपने देखा होगा, बहुत से ऐसे लोग हैं, जो पिछले 15-20 साल से हाई बीपी की दवाई खा रहे हैं, फिर भी उनका हाई बीपी नॉर्मल हुआ ही नहीं. कारण ही यही है, क्योंकि हाई बीपी का जो तो इससे डवाई को लेने का अलग तरीका होता है, और समय होता है, आपको उस दवाई को उसी समय से उसी अनुपात में लेना है. अब मेथी दाने को डवाई को डवाई के लिए 3 महीने ही खाना है. जब आप दवाई पिछले 10 साल से खा रहे हैं, तो क्यों ना आप मेथी जाने को 3 महीने खा कर देखें. इसी तरह से ही गुड को भी लगा अतार आपको 2-3 महीने खाना है. ये नहीं कि 15 दिन गुड खाया और सोचा कि हमें तो फाइदा ही नहीं हुआ. दोसो दवाई डॉक्टर जितने समय के लिए कहता है, उतना समय हमें खानी चाहिए. जिस तर अर्थराइटिस की प्रॉब्लम का जो में कारण है, वो है हमारे खून में यूरिक एसिड का बढ़ना, यानि कि एसिड की मातरा का बढ़ जाना. अब अगर आप अपने पेट को सही कर लेते हैं, तो आपका खून साफ हो जाएगा, और खून साफ होने से आपके खून से य साफ ही इंपॉर्टेंट है, बालों की जड़ों को मजबूत करने में गुड बहुत ही मदद करता है, दो से तीन महीने में बालों का जड़ना बिल्कुल खतम हो जाएगा, दोस्तों इसके लावा अगर आपके चेहरे पर पिंपल्स निकलते हैं, तो आपको खाली पेट खाली पेट गुड खाते हैं और उपर से गुनगुना पानी पीते हैं, तो आप इतनी बिमारियों को जड़ से कतम कर सकते हैं, ये तो सिरफ कुछ बिमारियां हैं जो मैंने आपको गिनाई, वैसे कई बिमारियां हैं जो आपकी दूर हो सकती हैं, आप बस अपनी जिंदग पहने के लिए हमें बहुत पैसा खर्च करना होगा, शायद हमें बहुत समय निकालना पड़ेगा, शायद हमें बहुत जीजें करनी पड़ेंगी, लेकिन दोस्तो ऐसा नहीं है, अगर आप आयरवेद के नियमों का पालन करते हैं, तो आप बिना पैसा खर्च किये भी स्वस् I hope friends, आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, अगर आज का एपिसोड अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इस वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर करें तकि दूसरे लोग भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें वीडियो को शेयर करना फुरी होता है और आसान भी है वीडियो के नीचे एक शेयर का बटन है उसके ओपर क्लिक करें और इस वीडियो को वाटसेप की गृप्स में जब फेस्बुक पर शेयर करें ऐसी ही वीडियो के लिए आप हमारे इस चैनल पेस सल्यूशन को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब का बटन है उसके ओपर क्लिक करें और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें ऐसी ही वीडियो के साथ फ्रेंट्स दोबारा मिलेंगे धन्यवाद